आप सबको मेरा नमस्ते। आ, ये सेशन महत्व का है क्योंकि ये सेशन में मैं आपको आ, थोड़े वीडियोस दिखाऊंगी, लाइव वीडियोस है, आ, बच्चों के लैचिंग के वीडियोस है। आ, इसमें मैं सिखाऊंगी कि क्या सही है, क्या गलत है, आ, और गलत है तो क्या गलत है और आपको कैसे उसको सुधारना है, ठीक है। तो ये बहुत ही महत्व का सेशन है, आपको दो तीन बार देखना है आ, ये सारे वीडियोस, तो आपको फील्ड में बहुत मतलब काम में आएंगे। जब भी आप बच्चे, जब भी माँ दूध पिला रही है और अगर आप निरीक्षण कर रहे हैं तो वो टाइम पे आपको ये वीडियोस आपको याद आएंगे, आपको पता चलेगा कि ये सही लैचिंग है कि नहीं लैचिंग है, ठीक है। तो ये आपको प्लीज़ ज़रा फोकस से आप देखना ये। तो ये जो पहला वाला वीडियो है, मैं उसमें ये दिखाने की कोशिश कर रही हूँ कि अगर बच्चा सिर्फ निपल पे लैच कर रहा है, सिर्फ निपल पे, ठीक है, तो निपल पे कितना दूध आएगा अगर सिर्फ निपल दबाएगा, और बच्चा अगर एरियोला पे फोकस कर रहा है, तो अगर एरियोला पे अगर फोकस किया तो कितना दूध आएगा, तो ये आपको देखना है, ठीक है। अनफॉर्चुनेटली क्या हो रहा है, भारत के, हमारे भारत में लगभग निन्यानवे टका बच्चे सिर्फ निपल पे ही लैच कर रहे हैं। उनको माँ को मालूम ही नहीं कि वो पूरा जो काला भाग है, नीचे का काला भाग बच्चे के मुंह में जाना चाहिए, वो मालूम ही नहीं है, मदर को नहीं मालूम है, हेल्थ केयर वर्कर्स को नहीं मालूम है, डॉक्टर्स को नहीं मालूम है, न्यूट्रिशनिस्ट को नहीं मालूम है, किसी को मालूम ही नहीं है, ठीक है। तो ये आप देखिए कि अगर बच्चा सिर्फ निपल पे लैच कर रहा है, देखिए यहाँ पे इस समय बच्चा सिर्फ निपल पे लैच कर रहा है, यहाँ पे वैसे हम लोग बता रहे हैं, और बच्चे ने जब भी एरियोला दबाया, ठीक है, तो देखिए एरियोला दबाते हैं तो कितना दूध आ रहा है, ठीक है। तो ये आपको ज़रा ध्यान में रखना है कि बच्चे को एरियोला पे लाना है। फिर से मैं आपको एक बार दिखाती हूँ क्योंकि ये बहुत महत्वपूर्ण है। देखिए बिल्कुल दूध आ ही नहीं रहा है, इसीलिए हमारे बच्चों के वजन सिर्फ तीन सौ, चार सौ या पाँच सौ ग्राम बढ़ रहा है। अगर बच्चे को इसी तरह आप लाए, जैसे उसका नीचे का काला भाग माँ का पूरा मुँह में गया और नीचे के जड़बे से बच्चा दबाएगा, और बच्चा अगर बहुत नज़दीक है माँ के, you know स्तन से बहुत नज़दीक है बच्चा, बिल्कुल होंठ नहीं दिख रहे हैं उसकी, ये जो दाढ़ी है, मतलब ये जो है you know चिन है वो नहीं दिख रहा है, तो आप डेफिनेटली देखना कि बच्चा इतना बढ़ता है ये, ये सही टेक्निक से अगर बच्चा लैच हुआ तो, ठीक है। तो ये आपको ध्यान में रखना है। ये एक दूसरा है, ये देखिए बच्चा, ऑफ कोर्स डॉक्टर है वो मदर को हेल्प करिए, देखिए, लेकिन आ, ये देखिए निप्पल है कैसी है, रिट्रेक्टाइल है, मतलब निप्पल अंदर की तरफ है, निप्पल बाहर नहीं है। अब कहीं बहुत टाइम ऐसा होता है कि अगर निप्पल अंदर की तरफ होती है तो बहुत सारे डॉक्टर्स हैं, नर्सिस है, बोलते हैं सिरिंज से बाहर निकालो, सिरिंज से बाहर निकालो, निप्पल होना ज़रूरी है, निप्पल होना ज़रूरी है। ये बिल्कुल गलत है, ठीक है। आ, ये आपको ध्यान में रखना है कि निप्पल बाहर है या अंदर है कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा। क्यों फ़र्क नहीं पड़ेगा? क्योंकि बच्चा है वो निप्पल पे लैच नहीं कर रहा है। लैच कहाँ पे कर रहा है बच्चा? जो एरियोला पे है, बच्चा अगर ऐसे आ रहा है तो वो एरियोला पे लैच कर रहा है, ठीक है। तो अगर आपने सही तरह से उसको पकड़ा तो वो पूरा ये जो पूरा जो एरियोला है वो पूरा निप्पल ही निप्पल ही बन जाएगा, ठीक है। तो माँ को बिल्कुल टेंशन करने की ज़रूरत नहीं है। आपको बताना है माँ को कि बिल्कुल टेंशन करने की ज़रूरत नहीं है, निप्पल अंदर है बाहर है कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा, बच्चा निप्पल पे लैच नहीं कर रहा है। हाँ, अगर आप निप्पल लैच करवाना चाहते हो तो निप्पल की ज़रूरत होगी, लेकिन आपको निप्पल लैच नहीं करवाना है, ठीक है, आपको एरियोला लैच करवाना है। दूसरा एक ध्यान में रहे, आपको देखना है कि देखिए ये जो डॉक्टर है, जहाँ पे बच्चे के ऊपर के होठ है वहाँ पे उसकी एक उंगली है, जहाँ पे उसके नीचे के होठ है वहाँ पे दूसरी उंगली है। तो ये, ये जो डॉक्टर है ऊपर से पकड़ रही है, ठीक है। लेकिन जब भी माँ ला रही है, प्रॉब्लम एक है यहाँ पे कि बच्चा क्रेडल होल्ड में आ रहा है। देखिए माँ यहाँ से उसको पकड़ रही है, ठीक है। और ये क्रेडल होल्ड में आ, बच्चे का ये जो ये, ये जो मुंह है आ, बाहर की तरफ यहाँ पे हो रहा है, लेकिन ये होल्ड में माँ को ऊपर से पकड़ना बहुत डिफ़िकल्ट होगा, ठीक है। तो आपको माँ को बताना है कि उसको क्रॉस क्रेडल होल्ड में लाइए, ठीक है। उसके दूसरा हाथ है वो सिर के पीछे होना चाहिए और ये वाला हाथ है वो नीचे से पकड़ के ऐसे यू शेप में, जैसे ये ऊपर से यू शेप पकड़ा हुआ है वैसे वो नीचे से यू शेप पकड़ सकती है, ठीक है। तो मैं आपको ये वापस दिखाने वाली हूँ, आप देखिए कि कैसे वो बच्चा दूध पी रहा है, ठीक है। देखिए अभी देखिए जब तक वो बच्चा बड़ा मुंह नहीं खोलता है, हाँ, जैसे वो बच्चे ने बड़ा मुंह किया वैसे ही तुरंत ही डॉक्टर ने बच्चे को लैच किया, ठीक है। और देखिए कितना नज़दीक है कि बच्चे के होंठ बिल्कुल नहीं दिख रहे, देखिए आपने बिल्कुल उसके होंठ नहीं दिख रहे हैं, ठीक है। तो वैसा होना चाहिए। और बच्चा इतना अंदर खींचा हुआ है कि छाती भी अंदर की तरफ थोड़ी खुपी हुई है। तो ये लैच इतना ब्यूटीफुल लैच है और बिल्कुल उसकी जो गाल है उसमें बिल्कुल खड्डे नहीं पड़ रहे हैं। और दूसरा क्या है कि उसका जो सिर है वो भी थोड़ा बाहर की तरफ है, ठीक है, वो एक्सटेंशन ऑफ नेक है। तो ये बहुत ही ब्यूटीफुल लैच है। ओनली थिंग कि इसमें क्या हो रहा है कि डॉक्टर मदद कर रही है, आपको माँ को सिखाना है कि माँ खुद कैसे ऐसे लैच करे, ठीक है। तो माँ को बताना है कि दूसरे हाथ से बच्चे को पकड़ना है, ठीक है, और ये हाथ से वो स्तन को पकड़ सकती है, ठीक है। ओके, वेरी गुड। देखिए ठीक है, अभी ये है दूसरा, देखिए ये क्या है, ठीक है, इसमें प्रॉब्लम ये है कि उसकी जो पूरा जो शरीर है वो बाहर की तरफ घुमा हुआ है, तो उसका जो छाती है वो बिल्कुल माँ की छाती की तरफ होना चाहिए। ये ये उसका जो सिर है वो ऐसे मुड़ा हुआ है, तो ये ये जो है ये गलत है, ठीक है। दूसरा उसका जो बच्चे का कान है, कान के नीचे बिल्कुल उसके जो शोल्डर जॉइंट है, ये जो शोल्डर जॉइंट कंधे है वो बिल्कुल कान के नीचे आने चाहिए, ठीक है। यहाँ पे क्या हो रहा है कि ये उसके कंधे पीछे की तरफ जा रहे हैं, मतलब बच्चा ऐसे आ रहा है, ठीक है। और इसीलिए उसके कान के नीचे ये कंधे नहीं, कंधे नहीं है, कंधे थोड़े पीछे की तरफ, तो ये गलत है ये वाला, ठीक है। तो ये पोजीशन बच्चे का गलत है। उसकी छाती बिल्कुल माँ की तरफ घूमनी चाहिए। दूसरा उसका जो सिर है वो थोड़ा ऐसा पीछे की तरफ है, लेकिन सिर्फ ये पीछे की तरफ होना ही you know इतना, मतलब ये पीछे की इम्पोर्टेंट है, लेकिन उसके साथ पूरा जो बदन है, पूरा उसका you know जो उसका सिर है, उसका जो पूरा जो कंधा है, everything should be in the same line, ठीक है। तो ये मैं आपको वापस दिखाती हूँ। और देखिए यहाँ पे थोड़े खड्डे पड़े, देखिए आपने खड्डे देखे आपने, ये वाले खड्डे, उसका मतलब ये है कि बच्चे के मुंह में अभी भी जो अच्छी तरह वो नीचे का काला भाग है, नीचे का काला भाग नहीं गया है, ऊपर का काला भाग गया है। तो ये मैंने आपको बताया था कि जब भी बच्चे का, बच्चे का, बच्चे के मुंह में जब भी ऊपर का काला भाग जाता है तो वो उसके वो मुंह में खड्डे पड़ेंगे, ठीक है। तो इसको मैं क्या करूँगी कि बच्चे को थोड़ा सीधा करके उसको थोड़ा नीचे की नीचे की ओर खींचूंगी, तो उसको थोड़ा नीचे की ओर ऐसे खींचूंगी तो वो आ, क्योंकि मुंह बड़ा है, मुंह अच्छी तरह बड़ा है, लेकिन क्या हुआ है कि वो ऊपर का काला भाग ज़्यादा गया है और ये जो पूरा बदन है थोड़ा आ, ऐसा घुमा हुआ है, ठीक है। तो उसको मैं निकालूंगी नहीं बच्चे को, क्योंकि मुंह बड़ा है, उसको सिर्फ उसका पैर से उसको खींचूंगी और उसका जो शरीर है थोड़ा ऐसा you know turn करके माँ की तरफ उसको लाऊंगी, ठीक है। अभी देखिए ये क्या है, अभी इसमें देखिए कि बच्चे के दोनों होंठ दिख रहे हैं आपको, दिख रहे हैं ना, दोनों होंठ दिख रहे हैं, ठीक है। आ, नीचे का काला भाग है मुंह में, हाँ, लेकिन अभी देखिए उसने अंदर ले लिया, ठीक है। तो जैसे उसने अंदर ले लिया मतलब कि अभी बच्चा अच्छी तरह वो खुपा हुआ है, ठीक है। तो अगर आप ऐसे दो होंठ देख रहे हो, उसका मतलब आपको ध्यान में रखना है कि वो बच्चे की मतलब जो लैचिंग है वो ठीक नहीं है। तो आपको एक बार लैच चेक कर लिया तो माँ को बोलो कि अंदर की तरफ बच्चे को खींचे। तो वापस मैं आपको ये दिखाती हूँ।
देखिए बच्चा, ये देखिए लैच ठीक नहीं है, देखिए दोनों होंठ दिख रहे हैं, ठीक है। एक बार मुंह देख लिया, मुंह अच्छी तरह अंदर का नीचे का काला भाग आया हुआ, ऊपर का काला भाग बाहर है, बहुत अच्छा है। अभी सिर्फ आपको क्या करना है, माँ को बोलो कि अंदर की तरफ खींचे, ठीक है। अगर अंदर की तरफ नहीं खींचा तो बच्चे को दूध जितना मिलना चाहिए उतना वो दूध मिलेगा नहीं, ठीक है। ठीक है, अभी देखिए ये क्या है, माँ ने नीचे की नीचे पकड़ा हुआ है ठीक तरह से, लेकिन देखिए पूरा उंगली से पकड़ा हुआ है, पूरा उंगली छाती पे है, ठीक है। तो ये उंगली है वो बीच में आ रही है, देखिए आपने, ठीक है। आ, तो ये ये ठीक तरह से पकड़ा हुआ नहीं, यू शेप है लेकिन हाँ। और दूसरा देखा आपने क्या था, वो जो उसकी जो उसका जो पूरा बदन था वो बाहर की तरफ था, ठीक है। जैसे हेल्थ केयर वर्कर ने जैसे वो मुड़ाया, ठीक है, पूरा अभी वो नज़दीक गया, लेकिन अभी भी ये जो ये जो हाथ है, माँ के जो हाथ है वो बीच में आ रहे हैं। देखिए बच्चा बेचारा दूध नहीं पी सकता है, आपको ऐसे नहीं पकड़ना है, आपको कैसे पकड़ना है, सिर्फ उंगली जो है ये पूरी उन्होंने ऐसे पकड़ा हुआ है इसीलिए बीच में आ रहा है, ठीक है। आपको ऐसे नहीं पकड़ना है, आपको सिर्फ उंगली की जो टिप होती है ये वाली, ठीक है। जब भी कोई गंदा कपड़ा पकड़ते हैं, सफेद से कुछ भी गंदा है, ऐसा आपने गंदा पकड़ा तो आप कैसे पकड़ते हैं, राइट, ऐसे गंदा पकड़ते हैं, ऐसा कुछ भी कपड़ा है आप गंदा ऐसे पकड़ेंगे तो आपको ये जो छाती है वो भी आपको ऐसे ही पकड़नी है, ठीक है। जैसे आप कुछ पकड़ रहे हो, ठीक है, ऐसे उंगली से, तो आपको वैसे ही छाती को पकड़नी, तो उससे क्या होगा कि ये ये उंगली बीच में नहीं आएगी, ठीक है। तो ये मैं आपको वापस मैं दिखाने वाली हूँ। दूसरा एक प्रॉब्लम है इसमें कि ये जो बच्चा है उसका नाक देखिए, ये जो उसकी जो गर्दन है, गर्दन ऐसी नीचे की ओर मुड़ी हुई है, ये नीचे की ओर मुड़ी मतलब ये सही नहीं है, ठीक है। तो और ऊपर का काला भाग ज़्यादा गया हुआ है, ठीक है। और दूसरा क्या है कि ये बच्चा बहुत दूर है, नज़दीक नहीं है, उसके दोनों होंठ दिख रहे हैं, ठीक है। और नाक बहुत निप्पल के वो बाजू वो तरफ है, मतलब वो वो गलत है, ठीक है। तो इसको मैं क्या करूँगी, थोड़ा सा उसको नीचे की ओर खींचूंगी, उसका पैर थोड़ा खींचूंगी, ठीक है। तो वो थोड़ा नीचे आ जाएगा बच्चा, और उसको उसकी गर्दन में थोड़ी ऊपर की तरफ करूँगी, और उसका जो नाक है वो निप्पल के निप्पल के नीचे आना चाहिए, निप्पल के ऊपर नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो थोड़ा सा वो हम लोग चेंज करते हैं तभी वो बच्चे को अच्छी तरह you know you can see now check again. देखिए बच्चे को खड्डे पड़ रहे हैं, देखिए आपने खड्डे पड़ रहे हैं, करेक्ट, ऐसे खड्डा नहीं पड़ना चाहिए, ठीक है, क्योंकि बच्चा बहुत दूर है और ऊपर का होंठ काला गया और उसका मुंह बड़ा बड़ा भी नहीं है, मुंह मुंह एटलीस्ट 120 डिग्री जितना होना चाहिए, उसका मुंह लगभग 90 डिग्री जितना है, ठीक है। ठीक है, उसको बच्चे को नज़दीक तो लिया, लेकिन अभी भी उसकी जो गर्दन है वो नीचे की तरफ झुकी हुई है, नीचे की तरफ झुकी होनी, it should not be नीचे की तरफ झुकी हुई, ठीक है। तो ये आपको ध्यान में रखना है, ठीक है, वेरी गुड।
अभी देखिए ये क्या है। देखिए बच्चे की गर्दन अच्छी तरह ऊपर ऊपर की तरफ है, क्रॉस क्रेडल होल्ड में रखा हुआ है, ठीक है। यहाँ पे अभी लैचिंग चेक हो रही है। देखिए लैचिंग के लिए वो कहाँ पे डॉक्टर चेक करिए, ठीक है। आ, ये जो नीचे के होठ है बिल्कुल एरियोला की बॉर्डर पे है, ऊपर के होठ है वो बिल्कुल निप्पल के ऊपर ही है थोड़े, पूरा जो ऊपर का एरियोला है बाहर है, ठीक है, बिल्कुल परफेक्ट है, खड्डे भी बिल्कुल नहीं पड़ रहे हैं, ठीक है। तो जैसे वो बच्चे ने लैच कर दिया, आ, आपको माँ को सिखाना है कि यहाँ पे नीचे के होठ है वहाँ पे दबा के एक बार देख ले कि बच्चे का मुंह कितना बड़ा है, you know सब ठीक है कि नहीं। और जैसे वो आ, सब देख लिया, फिर बच्चे को माँ को बोलना है कि बच्चे को और छाती के अंदर अंदर खुपाए, बच्चे जितना अंदर खुपेगा उतना वो दूध ज़्यादा खींच सकेगा, ठीक है। तो ये आपको मैं वापस एक बार दिखा देती हूँ। देखिए देखिए होठ है, मतलब आपके जो गाल है बच्चे के बिल्कुल फूले हुए हैं, ठीक है, अच्छी तरह ब्यूटीफुल पोजीशनिंग है, ठीक है। और यहाँ पे चेक करिए, जो भी है वो चेक करिए। देखिए नीचे के होठ यहाँ पे बॉर्डर पे है, देखा आपने, ठीक है। तो पूरा जो नीचे का काला भाग है वो उसके बच्चे के मुंह में गया हुआ है, ठीक है। तो ये है आपका लैचिंग, सही तरह का लैचिंग, ठीक है। अभी देखिए ये है साइड लाइन होल्ड है, ठीक है। साइड लाइन होल्ड में देखिए बच्चा, हाँ देखिए ये क्या हो रहा है, क्या करें डॉक्टर देख रहे हैं, माँ को दिखा रहे हैं कि लैचिंग जब भी चेक करे तो क्या क्या देखना है, ठीक है। बच्चे का मुंह बहुत अच्छा बड़ी तरह खुला हुआ है। ओनली थिंग इसके बच्चे के होंठ थोड़े दिख रहे हैं, बच्चे के होंठ दिखने नहीं चाहिए। तो ये पोजीशन में मैं माँ को बोलूँगी कि बच्चे को और थोड़ा अंदर ले, उसके होंठ बिल्कुल दिखने नहीं चाहिए, ठीक है। तो वापस मैं एक बार दिखा देती हूँ आपको। बच्चा सीधी लाइन में है, ठीक है, नज़दीक है, आ, उसकी गर्दन मतलब उसके जो आ, आ, उसका जो बॉडी है, लेकिन उसका जो होठ है, होठ अभी भी अंदर खुपना चाहिए, ये होठ दिखने नहीं चाहिए, बिल्कुल होठ दिखने नहीं चाहिए, मतलब बच्चा अभी भी थोड़ा दूर है, ठीक है। ठीक है, ये अभी देखते हैं। देखिए मुंह कितना बड़ा हुआ है, बहुत अच्छी तरह बड़ा हुआ खुला है। डॉक्टर ने देखा एक प्रॉब्लम है इसमें कि जो ऊपर का जो एरोला है वो बहुत उसके मुंह में गया हुआ है, ठीक है। ये ऊपर का एरोला है सिर्फ उसके निप्पल के ऊपर ही होना चाहिए, इतना पूरा एरोला मुंह में जाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि वो एरोला से वो बच्चा दूध नहीं खींच सकेगा, ठीक है। जैसे हम लोग खाना खाते हैं, निवाला लेते हैं तो नीचे के होठ की तरफ रखते हैं, ऊपर के होठ की तरफ नहीं, ठीक है। तो जितना वो नीचे के होठ की तरफ होगा उतना बच्चा वो दूध अच्छी तरह पी सकेगा, ठीक है।
ठीक है। आ, ये देखिए अभी इसमें भी यही प्रॉब्लम है कि देखिए ऊपर का जो एरोला है बहुत उसके मुंह में गया हुआ है, ठीक है। जब ये ऊपर का एरोला बहुत जाता है और बच्चा बहुत दूर भी है, देखा आपने उसके होंठ भी दिखाई देते हैं, उसके जो चिन्ह है वो भी दिखाई देती है, ठीक है। ये बच्चे को ज़्यादा दूध नहीं मिलेगा क्योंकि उसका जो ऊपर का होठ हो है वो सिर्फ निप्पल के ऊपर होना चाहिए और जो नीचे का होठ है बिल्कुल यहाँ पे you know areola के बाहर, क्योंकि एरोला छोटा है, ठीक है, तो ये ये गलत है, ठीक है। तो आपको वापस उसको डिलैच करके उसको वापस लैच उसको कराना पड़ेगा, ठीक है। देखते हैं वापस, देखिए देखिए खड्डे भी पड़ते हैं, देखा आपने खड्डा, ये देख, ये खड्डा पड़ रहा है। क्यों खड्डा पड़ रहा है? दो चीज़ से खड्डा पड़ रहा है, एक तो दोनों होंठ दिख रहे हैं, दूसरा ऊपर का एरोला मुंह में गया है, तो दो कारण से उसको खड्डे पड़ रहे हैं, ठीक है। ये खड्डा बिल्कुल पड़ना नहीं चाहिए, एक बार खड्डा पड़ा मतलब there is a problem, ठीक है। ठीक है, अभी देखते हैं ये क्या है। ये ब्रेस्ट क्रॉल है, आ, तो ये मतलब you know ऊपर से बच्चा आ रहा है, ठीक है। मुंह कितना बड़ा है देखो आपने, कितना ब्यूटीफुल मुंह है, ब्यूटीफुल है, लेकिन क्या हो रहा है कि ऊपर का एरोला बहुत उसके मुंह में गया, इतना बड़ा मुंह उसका एरोला ऊपर का मुंह में डालने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो ये ज़रा ध्यान में रहे कि नीचे का एरोला पे फोकस करो आप। आप जब भी कुछ भी लड्डू भी खाएंगे तो ऊपर की तरफ नहीं रखते, आप नीचे की तरफ रखते हैं, राइट। जितना वो नीचे की होठ की तरफ उसका वो होगा स्तन, उतना वो बच्चा you know pressure करके वो दूध निकालेगा, ठीक है। तो ये ज़रा ध्यान में रहे आपका, ठीक है। ये देखिए दोनों होठ दिख रहे हैं, मतलब सही नहीं है, दोनों होठ दिखने नहीं चाहिए, बच्चा और भी अंदर की तरफ होना चाहिए, ठीक है। उसकी चिन भी दिख रही है, ठीक है, तो ये भी इतना सही नहीं है। गर्दन भी थोड़ा नीचे की ओर है, नीचे की तरफ झुकनी नहीं चाहिए, बच्चा थोड़ा बाहर की गर्दन बाहर की तरफ झुकनी चाहिए, ठीक है। तो ये ये देखिए आपने, ये ये होठ जो दिख रहे हैं वो दिख नहीं दिखने नहीं चाहिए। माँ को बोलो कि बच्चे को और स्तन की तरफ अंदर ले खींचे, अंदर की तरफ खींचे, ठीक है। अगर बच्चे को अंदर की तरफ खींचा माने तो वो होठ है जो दिखेंगे नहीं, ठीक है। देखिए यहाँ पे भी ऊपर का एरोला ज़्यादा मुंह में गया है, देखा आपने, ऊपर का एरोला और नीचे का एरोला इतना मुंह में नहीं गया है, ठीक है। आ, इसीलिए बच्चे को आ, थोड़े खड्डे पड़ रहे हैं, ठीक है। तो ये बच्चे को भी अब मैं थोड़ा सा इधर ये तरफ खींचूंगी, अगर बच्चे को ये तरफ खींचा तो बच्चे को आ, सही तरह से दूध मिलेगा, ठीक है। तो मैं आपको यहाँ पे दिखा देती हूँ कि अगर बच्चा, अगर सपोज़ ऊपर का एरोला उसके मुंह में गया है तो आपको क्या करना है, बच्चे को थोड़ा नीचे की ओर खींचना है जहाँ पे उसके पैर है, ठीक है, वहाँ पे पैर की तरफ उसको खींचना है और फिर उसको वापस छाती पे लाना है, ठीक है। और जब भी छाती पे लाएंगे तो सिर ऐसा बाहर होना चाहिए, पर ध्यान रहे कि बच्चे को नीचे की ओर, नीचे की तरफ मतलब ऐसे नहीं, नीचे की तरफ मतलब पैर की तरफ उसको खींचना है, ठीक है। देखिए ये भी बहुत अच्छा बड़ा मुंह है, बहुत बड़ा मुंह है, लेकिन प्रॉब्लम क्या है कि ऊपर के अलावा भी बहुत गया है उसके मुंह में, ठीक है। तो उसको भी थोड़ा नीचे की ओर खींचूंगी मैं, और बच्चा ऐसे नीचे से आ रहा है, उसको नीचे से मत लाओ, उसको थोड़ा मतलब ऐसा बच्चा क्या आ रहा है कि ऐसा नीचे, ऐसे नीचे से आ रहा है, उसको थोड़ा रोटेट करके बिल्कुल उसका जो सिर है you know एकदम स्तन के सामने होना चाहिए। ये स्तन के नीचे है बच्चा, देखा आपने, ठीक है। और ये दोनों होंठ दिख रहे हैं, ठीक है। देखिए ये एरोला जो है इतना सारा बाहर है, मतलब बच्चे को पूरा उसको ऐसा रोटेट करो, ठीक है, और फिर उसको थोड़ा नीचे की तरफ खींचो और उसको यहाँ पे लाओ, ठीक है। तो ये गलती है। देखिए अभी कैसे ला रहा है, ठीक है। ये क्रॉस क्रेडल होल्ड है, ठीक है। बच्चे का मुंह देखिए कितना बड़ा है, तभी उसके मुंह में डाल रहे हैं, ठीक है। अगर बच्चे के मुंह में ठीक तरह से नहीं गया तो बच्चा लेगा नहीं, ठीक है। तो ये जो ऊपर के होंठ को लगा के वो बच्चा बच्चे को लैच करा रहे हैं, ठीक है। इसमें यही प्रॉब्लम है कि बच्चा ऐसा नीचे से आ रहा है। आपको बच्चे को ध्यान में रहे कि आप उसको बच्चे को डायरेक्टली स्तन के सामने लाइए, ठीक है। ठीक है, लैचिंग अच्छी है, लेकिन इसमें क्या हो रहा है कि बच्चे का मुंह है वो माँ के मुंह पे देख रहा है। हाँ, वो I prefer कि बच्चे को आप थोड़ा रोटेट करिए, ठीक है। तो उसका जो नाक है वो तीन बजे आना चाहिए और उसका जो नीचे के होठ है वो नौ बजे के पोजीशन में आनी चाहिए, ठीक है। तो वो पोजीशन में आपको लानी है, मतलब ऐसे लाओ कि उसका जो ऊपर का होठ या नाक है वो तीन बजे आए और उसके जो नीचे के होठ है वो नौ बजे, बिल्कुल, क्योंकि वहाँ पे आपकी उंगली होंगी, ठीक है। तो वो आपको ध्यान में रखना है। देखिए अभी ये आप देखिए कि अभी यहाँ पे क्या गलती हो रही है, ठीक है। देखिए खड्डे पड़ रहे हैं, बच्चे की पोजीशन देखिए पहले, पोजीशन क्या है, ठीक है। पूरा बॉडी सपोर्ट नहीं है, ये क्रेडल होल्ड है, ठीक है। माँ ने सी शेप में आ, होल्ड किया हुआ है, ठीक है। खड्डे देखिए आप, खड्डे देखे, ठीक है। खड्डे का कारण क्या है, क्योंकि ऊपर का काला भाग ज़्यादा गया है, नीचे का काला भाग बाहर है, देखा आपने। इसलिए बच्चा फटाफट दूध पी रहा है, क्योंकि दूध आई जा ही नहीं रहा है, ठीक है। तो ये आपको ध्यान में रहे कि ऐसी गलती ना होए, ठीक है। और ये क्रेडल होल्ड में ये प्रॉब्लम होता है कि ये जो गर्दन है नीचे की तरफ घूमी हुई है ऐसे, तो अगर थोड़ा दूध भी जाता होगा बच्चा कैसे लेता होगा, राइट। तो ये थोड़ा ध्यान में रहे। तो ये ये पोजीशन के बदले अगर आपने क्रेडल होल्ड किया होता तो बच्चा बहुत नज़दीक होता आपके, राइट, इतना दूर नहीं होता बच्चा। और you know ये ये जो uh, ये जो खड्डे होते हैं वो भी मतलब दिखाई नहीं देते अगर अच्छी तरह लैच होता, ठीक है। ओके, ये देखिए दूसरा प्रॉब्लम, ये देखिए बहुत हाइपर एक्सटेंशन है, इतना भी सिर पीछे लाने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। यहाँ पे भी देखिए ऊपर का एरोला मुंह में गया हुआ है, नीचे का एरोला बाहर है, ठीक है। और बच्चा बहुत मतलब ऐसे थकान जैसा लगता है। देखिए इस इसमें अच्छी तरह वो मिल्क ट्रांसफ़र नहीं होगा, ये ये बच्चों ये बच्चे में बिल्कुल नहीं होगा। ये बच्चा भी निपल लैच ही लग रहा है, देखा आपने, नीचे का एरोला पूरा बाहर ही है, ठीक है। ये देखिए सिर्फ निप्पल थोड़ा ऊपर का एरोला लगाया, वहाँ से बच्चा दूध नहीं खींच सकेगा, ठीक है। और दो आ, ये दोनों बच्चे को लैच देखिए, ये देखिए सिर्फ निप्पल ही चूस रहा है, निप्पल में आपने देखा दूध नहीं आएगा, समझ गए ना। तो ये नीचे के जो होठ है जहाँ पे वो वाला एरोला मुंह में जाने की बहुत बहुत आवश्यकता है, ठीक है, ठीक है। ये देखिए अभी बच्चे का पूरा सिर है वो ऐसे घुमा हुआ है, उसका जो पूरा जो बॉडी है वो ऊपर की तरफ है और सिर है वो ब्रेस्ट की तरफ है। निप्पल ही है, देखिए पूरा सिर्फ निप्पल ही मुंह में गया हुआ है, नीचे का एरोला भी बाहर है और ऊपर का एरोला भी बाहर है, ठीक है। आ, ये बच्चा का बिल्कुल वजन नहीं बढ़ेगा। और ये दूसरा वाला जो हाथ है, ये जो दूसरा वाला हाथ है वो स्तन के नीचे ऐसा होना चाहिए, you know ऐसा नीचे की तरफ, ऐसा नहीं होना चाहिए, क्योंकि ये ये हाथ बीच में आ रहा है, ये वाला हाथ जो दूसरा वाला नीचे का हाथ होता है ना, तो वो it should not be like this, it should be behind the breast, ठीक है। और ये बच्चे का जो जो पूरा जो बॉडी है वो बाहर की तरफ है, तो ये बाहर की तरफ बॉडी नहीं होना चाहिए, ठीक है। और देखिए पूरा निपल लैच है, ठीक है। यहाँ पे दो वीडियोज़ है, पहला वाला वीडियो देखिए, पूरा देखिए सिर है पूरा ऊपर की, मतलब ये जो बटन है पूरा ऊपर की तरफ है और जो पूरा नेक है वो ऐसा पूरा घुमा हुआ है, ठीक है। और नीचे का नीचे का जो काला भाग है वो पूरा बाहर है, ठीक है। और पूरा होठ भी दिख रहे हैं और ये आपकी जो चिन्ह है वो भी दिख रही है, ठीक है। निपल लैच है, पूरा निपल लैच है, ठीक है। इसलिए फटाफट दूध पी रहा है, देर निकल बच्चा निकलता भी नहीं है, ठीक है।
पूरा बॉडी सपोर्ट भी नहीं है और ये जो गर्दन है कैसी है, नीचे की तरफ घूमी हुई है, ये बच्चे को दूध नहीं मिल रहा है बरोबर, ठीक है। दूसरा ये बच्चा माँ ने ठीक तरह से पकड़ा हुआ नहीं है, पता नहीं कैसे पकड़ा हुआ है। आ, दूसरा आप देखिए कि नीचे का काला भाग बाहर है, देखा आपने नीचे का काला भाग, और पूरा ऊपर का एरोला मुंह में गया हुआ है। ये पूरा जो ऊपर का एरोला गया हुआ है वहाँ से उसको दूध नहीं आएगा, वहाँ से वो दबा ही नहीं सकेगा, ठीक है। जैसे हम लोग ऐसे लड्डू ऊपर रखते तो खा नहीं सकते, इसी तरह अगर ये स्तन ऊपर की तरफ है, you know ऊपर के होठ की तरफ, तो वो बच्चा खींच नहीं सकेगा, ठीक है। और उसकी जो गर्दन है वो भी नीचे की तरफ ऐसे घूमी हुई है, तो ये भी गलत है, ठीक है। अभी ये देखते हैं, देखिए ये पूरा क्रेडल होल्ड है, बच्चा क्रेडल होल्ड में ला रहा है, ठीक है। देखिए क्या प्रॉब्लम आ रही है, और माँ भी जो पकड़ रही है वो ठीक तरह से पकड़ नहीं रही है, ठीक है। माँ की जो ये जो उंगली है वो बिल्कुल पैरेलल होनी चाहिए, ऊपर के होठ और नीचे के होठ से पैरेलल होनी चाहिए, you know. सिर्फ निप्पल मुंह में डाल डाल रहे हैं वो लोग, ठीक है। निप्पल डाली तो देखिए कितना उसको आ, उसके खड्डे भी पड़ रहे हैं, मुंह भी कितना छोटा है, 120 डिग्री बिल्कुल नहीं है, सिर्फ may be you know 45 degree है। ऊपर का एरियोला बाहर है, नीचे का एरियोला बाहर है। ये निप्पल फीडिंग है, ये बच्चा उसका वजन नहीं बढ़ेगा, ठीक है। और उसकी जो जो गर्दन है वो भी नीचे की तरफ झुकी हुई है। ऐसे अभी आपको ऐसे दूध नहीं पिलाना है, ठीक है। और जो पकड़ा हुआ है स्तन वो भी ठीक तरह से पकड़ा हुआ नहीं है, ठीक है, गलत है ये। ये क्या लग रहा है आपको, सही है कि गलत है? बच्चा कितना दूर है देखा आपने, देखिए माँ से कितना दूर है वो, राइट। और दूसरा क्या है कि नीचे का पूरा एरियोला बाहर है, देखा आपने। ऊपर का जो एरियोला है वो मुंह में थोड़ा गया हुआ है, लेकिन ये बिल्कुल ऊपर के एरियोला से वो बच्चा दूध नहीं खींच सकेगा, राइट। और उसके होठ भी, ऊपर के होठ भी दिख रहे हैं, बच ये ये भी ठीक तरह से उसको बच्चे को दूध नहीं मिलेगा, ठीक है, ठीक है। अगर बच्चे को क्लेफ्ट लिप या पैलेट है, मतलब अगर यहाँ पे कभी-कभी ऐसे होठ कपे you know ऐसे क्लेफ्ट होती है, राइट, तो अगर क्लेफ्ट लिप या क्लेफ्ट पैलेट है, यहाँ पे कटे हुए हैं, तो कैसे दूध पिलाना है, इसको बोलते हैं सैडल दिस थिंग होल्ड, ठीक है। जैसे घोड़े पे हम लोग बैठते हैं ना, वैसे बच्चे को ऐसे घोड़े की तरह बिठाना है, ठीक है। और फिर उसको माँ को, बिकॉज वो बच्चा सीधा आ रहा है, ठीक है, तो माँ को सी शेप में पकड़ना है उसको। और जहाँ पे वो खड्डा है, ठीक है, वहाँ पे ब्रेस्ट को दबाना है तो वो जो खड्डा है वो भर जाएगा। अगर भर गया एक बार माँ की छाती से तो बच्चा वो खींच सकेगा, ठीक है। लेकिन देखिए कितना ब्यूटीफुल उसका पोजीशन है, उसके जो सिर है थोड़ा बाहर की तरफ है, जैसे दूध बच्चे पानी पीते हैं वैसी तरह, ठीक है। और उसको पूरा अच्छी तरह पीछे से सपोर्ट किया हुआ है, ठीक है। और ये जो उसके ऊपर के जो होठ है उसके सामने माँ की एक उंगली है और नीचे के होठ है वहाँ पे दूसरी उंगली है, ठीक है। तो एकदम पैरेलल है, एकदम समान है, ठीक है। तो वैसे ही कौन सी भी पोजीशन में आए आपको आपकी उंगली और उसके होठ समान रेखा में होने चाहिए, ठीक है। तो ये ध्यान में रहे आपको, ठीक है, ठीक है। तो ये तो हो गया आपका लाइव वीडियोस। अभी आपको जब भी आप कल से फील्ड में जाएंगे तो आपको ये सारा निरीक्षण करना है। आ, मैं आपको बारहवें सेशन में ये भी सिखाऊंगी कि आ, कौन सा फॉर्म आप भरेंगे, तो उसमें सारे मैंने निरीक्षण लिखे हुए हैं, तो आपको ऐसे कुछ याद रखने की ज़रूरत नहीं है। याद रखेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा एक्चुअली, लेकिन अगर याद नहीं भी रहे तो वो पीडीएफ जो मैं आपको ऑनलाइन देने वाली हूँ वो पीडीएफ आप प्रिंट आउट करके लेके जा सकते हैं। और एक दूसरा भी फॉर्म हम लोगों ने बनाया हुआ है, निरीक्षण फॉर्म है, स्तनपान निरीक्षण फॉर्म, वो भी आप भर सकते हैं, ठीक है। तो वो भी मैं उसका भी एक सेशन लूँगी, ठीक है। तो धन्यवाद और अगले सेशन में मिलेंगे।